हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Electrical Gopal में दोस्तों। तो दोस्तों बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है सामने कि सेल का जो भिलाई में पावर प्लांट है, steel power plant, SAIL Bhilai steel power plant जो कि छत्तीसगढ़ में लोकेटेड है दोस्तों, उसमें दोस्तों बम्पर वैकेंसियां निकली हैं। जेई और दोस्तों एई की वैकेंसी, बम्पर वैकेंसियां निकली हैं। तो दोस्तों बने रहिए पूरी वीडियो में। तो देखेंगे दोस्तों हम इस वीडियो में कि जेई की कितनी वैकेंसी है और एई की कितनी वैकेंसी है, क्या क्या दोस्तों इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होने वाला है और दोस्तों फॉर्म कब से स्टार्ट होने वाले हैं, कब फॉर्म की क्लोज डेट होगी और दोस्तों कब एग्जाम हो सकता है इसका एक्सपेक्टेड, सभी पॉइंटों पर आज हम डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही बम्पर वैकेंसियाँ दोस्तों यहाँ पे निकल के सामने आई हैं, जिसमें कि दोस्तों फ्रेशर के लिए भी वैकेंसियाँ हैं और इसमें दोस्तों एक्सपीरियंस वालों के लिए भी वैकेंसियाँ हैं और इसमें बीटेक वालों के लिए वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल से, मैकेनिकल से सबसे वैकेंसी है दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक्स से भी, इंस्ट्रूमेंटेशन से भी। और दोस्तों इसमें क्या कहते हैं फ्रेशर भी अलाउ हैं और एक्सपीरियंस वालों को भी अलाउ किया गया है, जिसमें कि डिप्लोमा भी रिक्वायर्ड है, आईटीआई भी रिक्वायरमेंट है और क्या कहते हैं दोस्तों बीटेक वालों की भी रिक्वायरमेंट है। तो दोस्तों बने रहिए पूरी वीडियो में, देखेंगे हर एक पॉइंट पर आज हम डिस्कस करेंगे इसकी। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों ये कहना चाहूँगा, अगर आपने Electrical Gopal को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि मैं जो भी वीडियो रेगुलर आप डालता हूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँच जाए और आप सबसे पहले वीडियो की अपडेट पा सकें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो देखते हैं दोस्तों वैकेंसी कहाँ कहाँ वैकेंसी आई हुई है दोस्तों। ये देखिए सीनियर कंसल्टेंट की वैकेंसी है ई फोर ग्रेड पे, कंसल्टेंट ई थ्री की वैकेंसी है दोस्तों, मेडिकल ऑफिसर की वैकेंसी है, मैनेजर की है, डिप्टी मैनेजर की है दोस्तों। हम दोस्तों अपनी ब्रांच से रिलेटेड देख लेते हैं। इलेक्ट्रिकल से देखेंगे कि डिप्लोमा में कितनी पोस्ट है और आईटीआई में कितनी पोस्ट है दोस्तों और बीटेक में कितनी पोस्ट है। यहाँ दोस्तों मैनेजर की वैकेंसी देख सकते हैं आप ई थ्री ग्रेड पे, जिसमें कि manager hydro hydraulics maintenance and utility, manager mechanical की है दोस्तों, और मैनेजर मैकेनिकल में रो, रोड मिल की है दोस्तों, जो कि दोस्तों नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ दे रखा है। देखिए दो हैं, इधर भी दो, इधर भी दो, एक एक। आगे दोस्तों हम डिस्कस कर लेते हैं असिस्टेंट मैनेजर की, जो कि बी ओ ई की है। बी ओ ई की बारह वैकेंसी है दोस्तों, असिस्टेंट मैनेजर सेफ्टी की दस वैकेंसी है, जिसमें कि दोस्तों बीटेक रिक्वायरमेंट है। अब देखिए दोस्तों एस थ्री ग्रेड पे चलते हैं और एस वन ग्रेड पे चलते हैं। Name of the post mine mines foreman में दोस्तों एस थ्री की, जिसमें कि सोलह पोस्ट है। सर्वेयर की देखते हैं दोस्तों, इसमें चार पोस्ट है। ऑपरेटर कम टेक्नीशियन की दोस्तों आठ पोस्ट ही। माइनिंग मैट में दोस्तों सत्रह पोस्ट है, ब्लास्टर की सत्रह हैं, ऑपरेटर कम टेक्नीशियन बॉयलर की तैंतालीस है, अटेंडेंट कम टेक्नीशियन बॉयलर की ऑपरेशन में एस वन में दोस्तों तेईस पोस्ट हैं। बम्पर वैकेंसी है दोस्तों। आप सभी लोग इस फॉर्म को जरूर से जरूर बहुत ज़्यादा से संख्या में दोस्तों अप्लाई करें और जो भी दोस्तों एग्जाम हुआ करें, चाहे कितनी भी दूर सेंटर हो, आप लोग एग्जाम देने जरूर जाएं, ताकि उससे जो है आपको एक आइडिया लग जाता है दोस्तों, एक्सपीरियंस हो जाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप एग्जाम देते हैं, किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, एक आइडिया आपको लग जाता है।
यहाँ दोस्तों देखिए जितनी है नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ टोटल डिस्कस कर रखी हैं। यहाँ कैटेगरी वाइज दिखा रखा है दोस्तों, जनरल में कितनी पोस्ट हैं, एससी में कितनी है, एसटी में कितनी है, ओबीसी में कितनी है, ईडब्ल्यूएस, पीडब्ल्यूडी, ईएसएम, सभी में दोस्तों कैटेगरी वाइज डिस्क्रिप्शन दिया गया है। तो आप सभी इस नोटिफिकेशन का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप यहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आप अपने अकॉर्डिंग सही से अच्छे तरीके से इसको पढ़कर तब फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। सभी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे दोस्तों। फॉर्म अप्लाई डेट भी बताऊंगा कब से स्टार्ट हो रहे हैं और क्लोज डेट भी बताऊंगा दोस्तों कब से हो रहे हैं। एप्लीकेशन फॉर्म फीस कितनी होगी दोस्तों ये भी बताने वाला हूं। ऑपरेटर कम टेक्नीशियन बॉयलर, जिसमें कि टोटल छः वैकेंसी है, जनरल में चार, एससी में एक, ओबीसी में एक, पीडब्ल्यूडी में एक। दोस्तों यहाँ देख लीजिए, यहाँ कैटेगरी वाइज डिस्क्रिप्शन दिया गया है कि इलेक्ट्रिकल में कितनी है, इंस्ट्रूमेंटेशन में। आईटीआई वालों के लिए दोस्तों फिटर की अट्ठाईस वैकेंसी सबसे ज़्यादा वैकेंसी है। इलेक्ट्रीशियन की दोस्तों पंद्रह वैकेंसी है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक की तीन वैकेंसी है, हैवी व्हीकल ड्राइवर की पाँच वैकेंसी है दोस्तों। यहाँ दोस्तों कैटेगरी वाइज डिस्क्रिप्शन दिया गया है कि किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है। आप डिटेल में इसको नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके और देख सकते हैं। अब दोस्तों हम यहाँ देख लेते हैं कि किस किस पोस्ट के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया, कितना एक्सपीरियंस मांगा गया दोस्तों, वो सब हम डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ कंसल्टेंट की मेडिकल की यहाँ तो हमारा कोई काम नहीं है। तो दोस्तों हम अपने चलते हैं अपने टेक्निकल वैकेंसी पे चलते हैं। यहाँ देखेंगे दोस्तों, यहाँ देखिए जो मैनेजर मैकेनिकल की है दोस्तों, यहाँ बीटेक मांगा है दोस्तों, यहाँ बीटेक मांगा है मैकेनिकल से। देखिए दोस्तों मैनेजर इलेक्ट्रिकल में यहाँ भी बीटेक रिक्वायरमेंट है। और नीचे चलते हैं दोस्तों, डिप्यूटी मैनेजर में यहाँ भी बीटेक रिक्वायरमेंट है full time. Deputy deputy manager geology में दोस्तों master of science MSc requirement है दोस्तों। असिस्टेंट मैनेजर बीओई में दोस्तों बीटेक रिक्वायरमेंट है full time, electrical chemical power plant है दोस्तों। Boiler operator engineer certificate issue by central central state boiler board से होना चाहिए। असिस्टेंट मैनेजर सेफ्टी ई की दोस्तों यहाँ बीटेक रिक्वायरमेंट है फुल टाइम पे दोस्तों, पास होना चाहिए, PG degree diploma industrial safety में होना चाहिए आपके पास। अब नीचे देख लेते हैं दोस्तों कि जो माइंस फोरमैन है दोस्तों, या जो डिप्लोमा वालों की वैकेंसी है दोस्तों, तो यहाँ पे जो डिप्लोमा वालों की वैकेंसी है कितना एक्सपीरियंस मांगा गया है ये देखते हैं दोस्तों। जो माइंस फोरमैन है इसमें देखिए फुल टाइम तीन साल का डिप्लोमा रिक्वायर्ड मांगा है और दोस्तों इसमें एक साल का एक्सपीरियंस आपको होना जरूरी है। और इसमें दोस्तों सर्वेयर की देखिए एस थ्री में मैक्सिमम एज अट्ठाईस साल है दोस्तों, और इसमें मैट्रिकुलेशन विद थ्री ईयर का फुल टाइम डिप्लोमा मांगा है, डिप्लोमा माइनिंग में होना चाहिए दोस्तों, और वन ईयर का एक्सपीरियंस मांगा है रिलेवेंट फील्ड में। दोस्तों operator cum technician surveyor supervisor की दोस्तों एस थ्री की मैक्सिमम एज अट्ठाईस साल है, मैट्रिकुलेशन भी थ्री ईयर का डिप्लोमा दोस्तों इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में होना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप इसको ज़रूर देखें क्योंकि हमारा चैनल इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड है। तो मैं दोस्तों मैं इलेक्ट्रिकल पर ज़्यादा फोकस करता हूँ। दोस्तों इसमें देखिए थ्री ईयर का फुल इलेक्ट्रिकल में डिप्लोमा मांगा है, इसमें valid electricity supervisor certificate mining में होना चाहिए। और दोस्तों इसमें देखिए minimum one year post qualification experience मांगा है दोस्तों, और यह दोस्तों overhauling and maintenance S T L T system में होना चाहिए।
अगला देख लेते हैं दोस्तों माइनिंग मैट। दोस्तों माइनिंग माइनिंग मैट जो है, माइनिंग मैट में matriculation with valid mining mate certificate होना चाहिए, वन ईयर एक्सपीरियंस इसमें ही मांगा है दोस्तों। ब्लास्टर में मैक्सिमम एज अट्ठाईस साल है, matriculation with blaster certificate compulsory है दोस्तों इसमें, और वन ईयर का एक्सपीरियंस इसमें ही मांगा है दोस्तों। अगला है दोस्तों ऑपरेटर कम टेक्नीशियन जो बॉयलर एस थ्री की है दोस्तों, ये डिप्लोमा वालों के लिए, फ्रेशर के लिए। तो ऑपरेटर कम टेक्नीशियन बॉयलर में दोस्तों इसमें क्या कहते हैं, मैट्रिकुलेशन होना चाहिए, तीन साल का दोस्तों डिप्लोमा मांगा है। डिप्लोमा दोस्तों मैकेनिकल से भी हो सकता है, इलेक्ट्रिकल से भी हो सकता है और केमिकल पावर प्लांट से भी होना चाहिए। किसी से भी आप हो तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। First class boiler attendant certificate competency है दोस्तों इसमें। अब दोस्तों अगला देख लेते हैं attendant cum technician boiler S one. दोस्तों जो एस वन का है इसमें इसमें matriculation full time I T I मांगा है दोस्तों, I T I वालों के लिए ये वैकेंसी है। इसमें गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज होना चाहिए और second class boiler attendant certificate होना चाहिए दोस्तों। दोस्तों ये जो वैकेंसी है operator cum technician trainee S three की जो वैकेंसी है दोस्तों, ये फ्रेशर वालों के लिए है, ये फ्रेशर वालों के लिए। इसमें मैक्सिमम एज अट्ठाईस साल है, मैट्रिकुलेशन विद थ्री ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए फुल टाइम इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में या किसी में भी अपने डिसिप्लिन फील्ड में, चाहे वो इंस्ट्रूमेंटेशन से हो, इंस्ट्रूमेंटेशन से हो, इलेक्ट्रिकल से हो, केमिकल से हो, किसी से भी हो दोस्तों। इसमें कोई एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट नहीं है। अब देखिए दोस्तों अगला देख लेते हैं अटेंडेंट का टेक्नीशियन ट्रेनिंग का जो है दोस्तों, इसमें भी क्या कहते हैं फुल टाइम आईटीआई मांगी है दोस्तों। इसमें चाहे फिटर से हो, इलेक्ट्रिशियन से हो, इंस्ट्रूमेंटेशन से हो, मैकेनिक से हो। अगली जो वैकेंसी है दोस्तों attendant cum technician trainee heavy vehicle driver की है दोस्तों। इसमें मैक्सिमम एज अट्ठाईस साल है दोस्तों। इसमें matriculation with valid driving licence heavy motor vehicle का होना चाहिए दोस्तों। वन ईयर का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस होना चाहिए ड्राइविंग में दोस्तों। दोस्तों अगला पॉइंट है दोस्तों, हम एज रिलैक्सेशन पर बात कर लेते हैं कि किसकी एज रिलैक्सेशन किस कैटेगरी में किसको मिलने वाला है। दोस्तों एस सी एस टी में पाँच साल का रिलैक्सेशन मिलेगा, ओबीसी में तीन साल का, पीडब्ल्यूडी में दस साल का और डोमिसाइल जिसके डोमिसाइल दोस्तों जम्मू और कश्मीर के हैं उसे पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है यहाँ पे। अब दोस्तों मेडिकल स्टैंडर्ड देख लेते हैं। मेडिकल स्टैंडर्ड इसमें फिजिकल में क्या मांगा है दोस्तों, इसमें जो हाइट होनी चाहिए दोस्तों फॉर ग्रेड ई वन और ई फोर पोस्ट के लिए दोस्तों हाइट होनी चाहिए मेल के लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर होनी चाहिए, फीमेल के लिए एक सौ तैंतालीस सेंटीमीटर होनी चाहिए दोस्तों। वेट जो है मेल के लिए पैंतालीस के जी और फीमेल के लिए पैंतीस के जी। अब दोस्तों यहाँ देख लेते हैं तो दोस्तों फायरमैन और फायरमैन फायर इंजन ड्राइवर की पोस्ट को छोड़ के दोस्तों यहाँ पे जो है मेल की जो रिक्वायरमेंट है उसमें 155 सेंटीमीटर होनी चाहिए हाइट और फीमेल की 143, और मेल का वेट जो है दोस्तों 45 केजी, फीमेल का 35 केजी। अगला दोस्तों विजुअल पैरामीटर पे हम बात कर लेते हैं। तो दोस्तों विजुअल पैरामीटर जो है वो सिक्स बाई नाइन विद और विदाउट ग्लासेस और six by six and six by twelve in the other eye with और विदाउट ग्लासेस। दोस्तों यहाँ आई पैरामीटर भी आप देख सकते हैं, विजुअल पैरामीटर को भी आप देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे other emoluments and other benefits पे बात की गई है, यानी कि सैलरी पैकेज पे बात की गई है। सीनियर कंसल्टेंट की आप यहाँ पे स्केल देख सकते हैं, कंसल्टेंट मैनेजर का भी देख सकते हैं, मेडिकल ऑफिसर का भी देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और आगे मैं बताने वाला हूँ दोस्तों माइन फोरमैन और सर्वे सर्वेयर की दोस्तों कितने होने वाला है। दोस्तों यहाँ छब्बीस हज़ार से लेकर अड़तीस हज़ार नौ सौ बीस तक होने वाला है। जिसमें Mining mat blaster attendant cum technician, boiler operation attendant cum technician यानी कि आईटीआई और डिप्लोमा वालों के लिए भी दोस्तों पच्चीस हज़ार से लेकर पैंतीस हज़ार तक यहाँ सैलरी होने वाली है। आगे दोस्तों हम बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में। दोस्तों जो एप्लीकेशन फ़ीस होने वाली है ई वन के लिए और एस ई एस थ्री के लिए, एस वन के लिए। दोस्तों ई वन के लिए सात सौ होने वाली है जो कि बीटेक वालों की पोस्ट है। एस थ्री के लिए पाँच सौ होने वाली है जो कि क्या कहते हैं डिप्लोमा वालों की पोस्ट है। एस वन जो दोस्तों आई टी आई वालों की पोस्ट है उसके लिए तीन सौ होने वाली है। और ये जो फीस है दोस्तों वो जनरल, ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी कैंडिडेट के लिए एप्लीकेबल है। और दोस्तों S C, S T, P W D और E S M departmental candidate के लिए ओनली प्रोसेसिंग फ़ीस यहाँ देनी होगी, जो कि यहाँ ये मेंशन है, बाकी कोई एक्स्ट्रा फीस यहाँ नहीं देनी होगी। ये ए नंबर का पॉइंट है, आप पढ़ सकते हैं इसको। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसकी फॉर्म ऑनलाइन की डेट की। तो दोस्तों इसकी डेट देख लेते हैं हम कब से स्टार्ट हो रहे हैं फॉर्म। तो दोस्तों छब्बीस ग्यारह दो हज़ार बाईस से इसके फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं और सत्रह बारह दो हज़ार बाईस तक आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। दोस्तों छब्बीस नवंबर से छब्बीस नवंबर से इसके फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं और दोस्तों सत्रह सत्रह दिसंबर तक आप इसका फॉर्म की लास्ट डेट रहेगी। तो दोस्तों मैक्सिमम से मैक्सिमम लोग इस फॉर्म को ज़रूर फिल करें। I hope दोस्तों वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई है तो दोस्तों हमारे चैनल Electrical Gopal को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों मैं वैकेंसी से रिलेटेड और कोई भी एग्जाम हुआ या कोई भी इलेक्ट्रिकल में टॉपिक हुआ उससे रिलेटेड मैं वीडियो लाता रहता हूँ। तो दोस्तों हमारे चैनल Electrical Gopal को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।